बच्चों मोर अबाउट के अंदर जो है कंटिन्यू continuity के बारे में बात की थी हमने पहले जो है। आज हम कुछ थ्योरम्स हैं continuity पे ही, तो वे थ्योरम बताएंगे। जैसे कि पहली थ्योरम है बाउंडेडनेस थ्योरम। इस थ्योरम में क्या है, उसने क्या लिखा है स्टेटमेंट देख लीजिए। अगर कोई फंक्शन एफ एक्स कंटिन्यूअस होती है क्लोज इंटरवल ए बी के बीच में, तो वो हंड्रेड परसेंट बाउंडेड जरूर होगी उस इंटरवल के अंदर। जैसे कि मैं एक रफ एग्जांपल देता हूं, सबसे सिंपल सी example, f x equal to मान लीजिए मैंने लिख दिया एक्स प्लस वन। ये फंक्शन कंटिन्यूअस है इस इंटरवल के अंदर, इंटरवल मैंने वैसे ही ले लिया है वन टू टू। चेक कर लीजिए, किसी पॉइंट पर निकालिए हमेशा ही कंटिन्यूअस आएगी। वैसे भी मैंने लिखा है पॉलिनोमियल लिखा है, पॉलिनोमियल हमेशा ही कंटिन्यूअस फंक्शन होते हैं और ये फंक्शन हंड्रेड परसेंट बाउंडेड है। बता सकते हो इसका सुप्रीमम क्या जाएगा? सबसे बड़ी वैल्यू जाएगी दो पर, कितनी जाएगी थ्री, और इन्फिमम क्या जाएगा इसका वन पर टू जाएगा, तो इसका मतलब फंक्शन बाउंडेड हो गई। तो उसने यही कहा है कि अगर कोई फंक्शन जो है बाउंडेडनेस थ्योरम का मतलब यही है कि अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होती है किसी इंटरवल, क्लोज इंटरवल पर, ध्यान रखना क्लोज इंटरवल पर, तो हंड्रेड परसेंट वो उस इंटरवल पर बाउंडेड भी होगी। जैसे कि मान लीजिए किसने ये कह दिया कि ये हमारा है ओपन क्लोज इंटरवल लेना, चलो वन टू टू डालो, जीरो नहीं डाल रहा मैं क्योंकि जीरो पे तो गड़बड़ कर जाएगी ना, कंटिन्यूअस नहीं आने की। अब ये इंटरवल डाला है मैंने, ये एग्जाम्पल ली है। अब देखो ये फंक्शन कंटिन्यूअस है, इसके हर पॉइंट पर इसकी फंक्शन की वैल्यू आएगी, फिर लिमिट निकालना सेम बैठेगी वो। अब यहाँ पर हम कह सकते हैं यहाँ पर कि ये फंक्शन बाउंडेड भी है, तो बता सकते हो इसका सुप्रीमम क्या जाएगा, वन जाएगा, और इन्फिमम क्या जाएगा, वन बाय टू जाएगा। बस ये एक दो एग्जाम्पल नोट कर लीजिए। नमस्ते बच्चों, दो एग्जाम्पल नोट कर लीजिए, फिर मैं दूसरी तरफ बता रहा हूँ। और देखिए यहाँ पर इसमें कोई ऐसी रटने वाली बात तो नहीं, बहुत छोटी सी बात बताई है, लेकिन किताबों में नाम छप गया है इसका। अब सोचने वाली बात है, मान लीजिए ये हमारी एक्स एक्स है और ये वाई एक्सिस है, हम यहाँ से यहाँ तक की बात कर रहे हैं, बस वन से लेकर टू तक की, ठीक है। और कोई कर्व उसने कहा वन और टू के बीच में कंटिन्यूअस है, टूटेगा नहीं कहीं भी, तो टूटेगा नहीं तो इसका मतलब जो है वो हंड्रेड परसेंट इस टाइप का रहा होगा, इस पर पॉइंट पर वैल्यू फंक्शन की और इस पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू जो भी होगी, इसमें कंटिन्यूअस करना ये तो है टूटना नहीं चाहिए कहीं पे भी, तो टूटना नहीं चाहिए, कंटिन्यूअस है लगातार, तो इसकी वैल्यू y की जो वैल्यू होगी वो किसी एक निश्चित पॉइंट तक गई होगी और मिनिमम किसी ना किसी पॉइंट तक गई होगी, तो उनके बीच में तो रही होगी। अगर मान लो बीच में कर्व टूट गया तो कंटिन्यूअस नहीं हुआ, और यदि ये अनंत तक पहुंच गई, इनफाइनाइट तक पहुंच गई, ऊपर पहुंच गई, तो फिर कंटिन्यूअस निकल आएगा वो। इंटू भाई कंटिन्यूअस का मतलब क्या है, फंक्शन की वैल्यू भी फाइनाइट रहनी चाहिए।
ठीक है, और लिमिट भी वही आनी चाहिए। तो यही तो कह रहे हैं हम। तो मान लीजिए वन और टू के बीच में ग्राफ ऊपर पहुँच गया, अनंत पर पहुँच गया, तो इसका मतलब क्या हुआ, इस फंक्शन का सुप्रीमम हमें नहीं मिल पा रहा, बाउंड फंक्शन बाउंडेड नहीं हुई, तो फिर इसका मतलब वो कंटिन्यूअस नहीं हुई। उसने कहा कंटिन्यूअस होनी चाहिए, तो जब वो कंटिन्यूअस होगी इंटरवल के अंदर तो हंड्रेड परसेंट फिर वो बाउंडेड भी रही होगी, अनंत तक नहीं जाता उसका ग्राफ। अगर अनंत तक उसका ग्राफ पहुँच गया इनफाइनाइट तक, तो फिर बाउंड वो कहाँ हो गई, कंटिन्यूअस कहाँ हो गई, वो कंटिन्यूअस नहीं होने की। ऐसे यहाँ पर देखिए दूसरी थ्योरम है, बड़ी इंपॉर्टेंट थ्योरम है, नाम से आएँगे तो वहाँ पर बताइए किसका स्टेटमेंट है, ऑब्जेक्टिव के हिसाब से बता रहा हूँ मैं, केवल प्रूफ नहीं कर रहा मैंने। अब यहाँ पे दूसरी थ्योरम है मोस्ट टेस्ट थ्योरम, पहले एक बार सुन लीजिए, बाद में बता लेना। अगर कोई फंक्शन एफ एक्स कंटिन्यूअस है क्लोज इंटरवल ए बी पर, then it attains supremum and infimum at least one in A B. तो उसने ये कहा है कि उस फंक्शन का जो सुप्रीमम है और इन्फीमम है इसी इंटरवल के किसी ना किसी पॉइंट पर आ जाएगा। जैसे कि मान लीजिए एक एग्जांपल देते हैं हम, example f x equal to है हमारे साइन एक्स, और इंटरवल लिया है मैंने जीरो से लेकर पाई बाई टू तक का। बताइए क्या ये फंक्शन कंटिन्यूअस होती है? सभी जानते हैं ये तो, चाहे इस इंटरवल को छोड़िए पूरे में ही कंटिन्यूअस आती है ये तो। तो वो कह रहा है कि जो इसका सुप्रीमम है ना हंड्रेड परसेंट इसी इंटरवल है किसी ना किसी पॉइंट पर है। तो इसका सुप्रीमम है कितना वैसे? सुप्रीमम ऑफ एफ एक्स जो है वो वन है, लेकिन वो किस पॉइंट पर है? At x equal to pi by two पे है, और पाई बाई टू इसी इंटरवल के अंदर है। नहीं समझे? और इसका इन्फीमम बताइए, इसका जो इन्फीमम है वो कितना है? जीरो है, लेकिन किस पॉइंट पर है वो? जीरो पर, x equal to zero, zero belongs to इसमें, सही है। अब दूसरी बात देखिए, मैं थोड़ा इंटरवल चेंज करता हूं। अगर मान लीजिए मैंने इंटरवल ये डाल दिया, फंक्शन तो यही ली, लेकिन इंटरवल मैंने बदल दिया, मैंने इंटरवल डाल दिया जीरो से लेकर पाई तक। अब बताना इसका सुप्रीमम क्या है, पहले बताओ तो थोड़ा लग भी रही है इसमें नहीं भाई, ये फंक्शन कंटिन्यूअस है, तो वो कह रहा है हंड्रेड परसेंट निश्चित रूप से इसका सुप्रीमम निकालो, बताओ सुप्रीमम क्या आएगा? सुप्रीमम जो आएगा अब भी वन आएगा, तो जिस पॉइंट पर आएगा ना वो पॉइंट इसी इंटरवल का पॉइंट होगा। तो वो पॉइंट क्या है, x equal to pi by two है, और पाई बाई टू इसी इंटरवल के अंदर है, ठीक है। ऐसे यदि इन्फीमम की बात करें तो इन्फीमम तो इसका जीरो ही है, और किस पॉइंट पर है, x equal to zero, और zero belongs to zero pi, ये कह रहा हूं। आगे बात समझ में? देखिए इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, लेकिन तुम मेरी बात समझ नहीं पा रहे। देखिए हमसे ये कहा गया ए बी के बीच में ऐसा कर्व बनाओ जो कंटिन्यूअस हो, कहीं टूटे ना। तो यदि मैं कुछ भी कर्व बनाऊँगा, मान लो मैंने यहाँ से स्टार्ट करा और ऐसा लाया, ऐसा लाया, दस बार ऐसा लाया, यहाँ तक लाया मान लीजिए, तो बताइए ए और बी के बीच में कहीं कर्व टूटा है? कहीं भी नहीं टूटा। तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू इस पॉइंट पर है, ये मान लीजिए मैक्सिमम वैल्यू है, तो ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट ये है तो ए बी के बीच में ही, जिस पर फंक्शन के लिए सबसे ज्यादा ऊँची है।
या इन्फीमम है तो भी ए बी के बीच में ही आएगा। अगर मान लीजिए मैंने एक ग्राफ बनाया, ये ये बना दिया पैराबोला, ये बना दिया, और मैं कह रहा हूँ जीरो से वन के बीच में देखे तो जीरो के वन के बीच में कंटिन्यूअस है, तो हंड्रेड परसेंट जो सबसे मैक्सिमम वैल्यू है वो इस पॉइंट पर वन पर, तो ये है तो इसी इंटरवल के पॉइंट पर वन पर ही। समझ में आ गई बात तुम्हें? चलिए ठीक है, इसे नोट करिए जल्दी से, फिर मैं अगली थ्योरम बताता हूँ। ये एग्जाम्पल में नोट कर लेना साथ साथ में इसके। देखो अगली थ्योरम है बच्चों ये बोल जनरल थ्योरम। ये क्या कहती है कि अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होती है किसी क्लोज इंटरवल ए में पर, और ए पर फंक्शन की वैल्यू और बी पर फंक्शन की वैल्यू अपोजिट साइन रखती है, इसका मतलब क्या है, अगर ए पर पॉजिटिव है तो इसका मतलब ग्राफ ऊपर है ए पॉइंट पर, और ए पर यदि नेगेटिव है तो ए पॉइंट पर ग्राफ नीचे है एक्स एक्सिस के, तो यही तो मतलब है। तो वो ये कहना चाह रहा कि ए पॉइंट पर बी पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू या ग्राफ कह दीजिए एक साइड में ऊपर है और एक में नीचे है, तो निश्चित रूप से हंड्रेड परसेंट एक पॉइंट ऐसा मिलेगा जिस पर फंक्शन की वैल्यू जीरो जा रही होगी। यही तो मतलब है। तो ये सीधी सी बात है। जैसे कि मान लीजिए मैं एक रफली एग्जांपल लेता हूं, वैसे एग्जांपल ले ली मैंने, f x equal to x minus one, interval ले लिया मैंने जीरो टू वन। पहले तो ये चेक करिए कि कंटिन्यूअस है या नहीं है इस इंटरवल के ऊपर, कंटिन्यूअस है पॉलिनोमियल है। अब इसमें तुम एक मिनट के लिए जीरो पर वैल्यू निकालो तो कैसी आएगी, माइनस वन, तो नेगेटिव आ गई, आ गई नेगेटिव। और जरा एफ वन पे निकालियो, एक मिनट कुछ, एक मिनट टू कर लो, टू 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 कर लो, टू टू पे क्या जाएगी तुम्हारी प्लस वन, तो पॉजिटिव आ गई, तो इसका हम्म, टू पर, टू पर, टू पर क्या आ गई, पॉजिटिव आ गई। इसका मतलब ये ऊपर वाली लाइन कंडीशन सेटिस्फाई हो गई यहां तक की। तब उसने क्या कहा, हंड्रेड परसेंट एक पॉइंट ऐसा आएगा जिसके पर फंक्शन की वैल्यू जीरो हो गई होगी। तो बताइए इस इंटरवल के नमस्ते भैया, इस इंटरवल के अंदर कौन सा पॉइंट है, वन है जिस पर जीरो हो गई होगी, ठीक है। तो वो यही कह रहा है कि एक पॉइंट ऐसा इस इंटरवल में जरूर रहा होगा जिस पर फंक्शन की वैल्यू जीरो जाएगी, तो वन पर फंक्शन की वैल्यू जीरो जाएगी। वही सीधी सी, इसमें तो कोई बड़ी ऐसी बात ही नहीं है। उसने जब ये कहा हमें कि जैसे मान लीजिए, तो चलो ये एग्जांपल दी, चलो इस पे लेता हूं मैं, जीरो पर फंक्शन की वैल्यू कैसे है, नेगेटिव, तो ग्राफ नीचे रहा होगा माइनस वन, यहां होगा ग्राफ। और फिर वो तुमने कहा टू पर, तो टू पर ग्राफ कहां रहा होगा, ऊपर रहा होगा, कितनी ऊंचाई रही होगी, टू पर प्लस वन रही होगी, ये ऊंचाई प्लस वन रही होगी। अब कर्व कहीं टूटने का भी नहीं, इसका मतलब यहां से स्टार्ट हुआ होगा, यहां गया होगा, तो जब वो टूटा नहीं है तो हंड्रेड परसेंट एक पॉइंट पर या दो पॉइंट पर इसको क्रॉस तो करेगा ही, क्रॉस करके तो दूसरी साइड में जाएगा, एक्स एक्स क्रॉस करे बगैर कैसे पहुंच जाएगा दूसरी साइड में? समझ में नहीं आई बात। अब उसने कहा एटलीस्ट का हो सकता है एक पॉइंट हो सकता है ज्यादा हो, लेकिन इस क्वेश्चन के अनुसार तो एक ही पॉइंट है, तो इसका चित्र ऐसा नहीं बना होगा जो मैंने बनाया तुम्हें, इसका चित्र केवल एक बार क्रॉस करा होगा, ऐसा बना होगा। तो यहाँ पे ये जो वैल्यू होगी वो x इक्वल टू वन हुई होगी। लेकिन जैसा मान लीजिए मैंने एक क्वेश्चन और दिया तुम्हें, सपोज करिए मैंने क्वेश्चन दिया ये x इक्वल टू एक मिनट, फंक्शन की वैल्यू दे दी मैंने तुम्हें f x equal to x minus one, x minus two, x minus three, और इंटरवल तुम्हें दे दिया मैंने जीरो से लेकर फोर तक का। अब देखिए जीरो पर वैल्यू रखोगे यहाँ पर तो zero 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 minus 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 negative हो जाएगा। और जब फोर रखना, फोर पे ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, सारा पॉजिटिव वैल्यू बैठेगी। तो इसका मतलब जीरो पर कर्व जो है नीचे की ओर है, अब फोर पर क्या है कर्व ऊपर की ओर है, क्योंकि फोर पॉजिटिव है। तो बता सकते हो कितने पॉइंटों पर फंक्शन की वैल्यू जीरो ही होगी? तीन पॉइंटों पर, वन पर, टू पर, थ्री पर जीरो ही होगी। क्योंकि ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता कि एक्स एक्सिस के हम पहले एक साइड में है, ऊपर है या नीचे है, यहाँ है मान लो, और फिर दूसरी साइड में जाना तो क्रॉस तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। और क्रॉस करने का मतलब क्या है कि इस पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू जीरो हो गई है, ठीक है। तो ये वैसे भी रूट निकालने काम आती है थ्योरम जो है, बोल जाए थ्योरम। जैसे कि मान लीजिए तुमसे कोई इक्वेशन दे देता है एक्स क्यूब प्लस के थ्री एक्स माइनस के five equal to seven, oh sorry zero. कोई कहता है इक्वेशन सोल्व करो, तो तुमने देखा होगा हम वहां पर एक थ्योरम लगाते थे जो हम छोटी क्लास में थे नाइन्थ टेंथ में, तो क्या करते थे पहले इसमें एक्स की जगह वन रख के देखते थे, फिर टू रख के देखते थे, देखते थे जहां पर जीरो हो जाए वही उसका रूट कहलाता था। लेकिन सपोज करो मैंने थोड़ी देर के लिए इसे एफ एक्स मान लिया, एक मिनट के लिए, मैं तो वैसे याद लग रहा हूं जैसा कि तुम्हें याद आ जाइए। फिर हमने मान लीजिए इसमें पहले सर जीरो भरा, तो जीरो भरने पे क्या आ रहा, माइनस फाइव आ गया। अब हमने वैसे तुक्के से एकदम वन ना भर के सीधा एकदम मान लीजिए टू भर दिया, टू रख के देखें यहाँ पे कितना आया, यहाँ पे एट हो जाएगा, यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, माइनस के फाइव, कुल मिलाकर सेवन हो जाएगा, नाइन आएगा, नाइन आ गया। तो ये पॉजिटिव हो गया। तो तुम्हें क्या चल रहा है पता कि तुम्हें आगे बढ़ना चाहिए पीछे हटना चाहिए, क्योंकि तुम पहले जीरो पर तो तुम कह रहे हो, जीरो पर तो कह रहे हो कर्व किधर है, जीरो पर कह रहे हो माइनस फाइव है तो नीचे है। और फिर तुमने टू पर देखा, टू पर गया कर्व ऊपर, और हमें पता है ये कर्व जो है कंटिन्यूअस है, तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट किसी ना किसी पॉइंट पर तो क्या काटा होगा, तो वो पॉइंट कहाँ होगा, इस इंटरवल के अंदर होगा, जीरो टू के बीच में। इसका मतलब तुम्हें पीछे हटना चाहिए, क्या रखना चाहिए तुम्हें, वन रख के देखना चाहिए। वन रख के देखिए यहाँ पर वन प्लस थ्री माइनस के फाइव कितना आ गया, माइनस, नेगेटिव आ गया, जीरो पर भी नेगेटिव, वन पर भी नेगेटिव। इसका मतलब जो इसके रूट होगा वो वन और टू के बीच में है। अब वो इसका मतलब क्या है, वो पॉइंटों में होगा, वन पॉइंट वन हो या वन पॉइंट टू हो, लेकिन हम ऐसे रखते नहीं क्योंकि हमें इक्वेशन ऐसे दी नहीं जाती। हमारे तो सिंपल से इक्वेशन होती है, या तो जीरो पे रूट निकल आएगा, या वन पे, या टू पे, या थ्री पे, बीच में तो हम जाते नहीं कभी, ठीक है। जो थर्ड बुक पढ़ रहे हैं उसमें ऐसे ही रूट होंगे जो बीच में होंगे, जैसे वन और टू के बीच में वन पर नेगेटिव, टू पर एकदम पॉजिटिव हो गया, तो हंड्रेड परसेंट बीच में कोई पॉइंट रहा होगा जिस पर इसकी वैल्यू फंक्शन की जीरो ही होगी, वही रूट हो गया।
सही है, ठीक जी। तो यही बात यहाँ पे बताई है बोल्जानो ने कि अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होती है किसी इंटरवल के अंदर और उस इंटरवल पर, पर वो अपोजिट साइन रखती है तो 100% ऐसा जरूर पॉइंट रहा होगा जिस पर फंक्शन की वैल्यू जीरो गई होगी। कहने का मतलब एक रूट मिल जाएगा उस फंक्शन का तुम्हें, जो उसको सेटिस्फाई कर देगा, जीरो बना देगा। ठीक है, तो फिलहाल ये नोट कर लीजिए, ये एग्जाम्पल नोट कर लीजिए, और फिर मैं इस पर और एक थ्योरम बताता हूं। नोट करोगे एग्जाम्पल ये? देखो बच्चों, इसे बोलते हैं इंटरमीडिएट थ्योरम। इसमें क्या है, अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होती है किसी क्लोज इंटरवल ए बी में, तब वो कह रहा है कि फंक्शन की जो सभी वैल्यू हैं वो 100% एफ ए और एफ बी के बीच जाएंगे। ठीक है, एक मिनट, जैसे कि मान लीजिए कोई क्वेश्चन ले लेते हैं एग्जाम्पल, वैसे रफली एग्जाम्पल ली मैंने f x equal to x plus one, ये, और तुमने यहाँ पर इंटरवल ले लिया एक्स बिलोंग्स टू मान लीजिए वन टू। ठीक है, तो एफ वन की वैल्यू कितनी जाएगी तुम्हारी, टू, और एफ टू की वैल्यू कितनी जाएगी यहाँ पर, थ्री जाएगी ना। ठीक, ये तो मतलब है। अब तुम एक काम करो, हमने ये देखा वन पर कितनी गई टू, ये ऊंचाई टू है, और टू पर गई थ्री, यहाँ एक्स इक्वल टू टू है, ये एक्स इक्वल टू वन है, इस पर गई थ्री, ये थ्री। एक मिनट को मैंने ये वाई दिखाया, ये हमारी ऊंचाई थ्री है और ये हम ऊंचाई हमारी टू है। अब थ्री और टू के बीच में, थ्री और टू के बीच में कोई भी नंबर पकड़ो, कुछ भी नंबर, कोई भी एक नंबर पकड़ो, कोई भी नंबर, बस ऐसा नंबर बताना जो टू और थ्री के बीच में हो, कुछ भी। चलो जी, तुमने अब कहा टू पॉइंट फाइव पकड़ लिया एक नंबर, टू और थ्री के बीच में पकड़ना नंबर। देखिए हमने कहा भाई एक नंबर है वी, वी नो लिख देता हूं, वी नो कि टू पॉइंट फाइव जो है वो किसके बीच में है, थ्री और टू के बीच में है। यही कह सकते हो तुम टू पॉइंट फाइव जो है वो हमारा एफ टू और एफ थ्री के बीच, एफ वन के बीच में है। ये वैल्यू एफ टू और एफ वन के बीच में है। तो वो ये कहना चाह रहा हंड्रेड परसेंट एक्स की एक वैल्यू वन टू के बीच में रही होगी जिस पर फंक्शन की वैल्यू टू पॉइंट फाइव आएगी। तो बताओ वैल्यू कौन सी होगी? बहुत बढ़िया। तो कैसे करेंगे हम यहाँ पे, हम लेट कर लेते हैं। मान लीजिए फंक्शन की वैल्यू वो हमारी कितनी आनी है, टू पॉइंट फाइव आनी है, तो एक्स की वैल्यू ढूंढनी है। तो एक्स, एफ एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स प्लस वन है, तो कितनी आ जाएगी टू पॉइंट फाइव। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन पॉइंट फाइव, और वन पॉइंट फाइव इसी इंटरवल के अंदर आएगा वन टू। ये कहना चाह रहा हूं, मतलब जितने भी नंबर टू और थ्री के बीच में लोगे वो हंड्रेड परसेंट फंक्शन की वैल्यू है किसी ना किसी पॉइंट पर।
सही है। अगर मान लीजिए ग्राफ ऐसा गया, मान लीजिए वैसे ग्राफ गया, ये यहाँ से गया, कंटिन्यूअस कर्व है, साफ दिखाई दे कंटिन्यूअस है, और तुमने ये पॉइंट यहाँ पे लिया तुमने, तो इसे आगे बढ़ाओ तो ये वाला पॉइंट है वो, ये वाला पॉइंट है जहाँ पर फंक्शन की वैल्यू इतनी आई है 2.5, और ये वैल्यू तो जो तुमने बताई अभी वो कितनी बताई है, 1.5 बताई है। अभी समझ में नहीं आई तुम्हें, बस जी इसे ध्यान रखना है, एग्जाम्पल नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों थ्योरम का कभी तुम अनर्थ समझ जाओ, इसका अर्थ का कुछ आ, अनर्थ आ जाए दिमाग में तो, तो मैं क्लियर कर देता हूँ थोड़ा सा और। ये हमारी एक्स एक्सिस है, ये हमारी वाई एक्सिस है, और ये हमारा यहाँ पर ए है, यहाँ पर बी है, और कर्व कोई कर्व इस टाइप का है मान लीजिए, तो ए और बी के बीच में कंटिन्यूअस है, तो ये ऊंचाई एफ ए हुई और ये ऊंचाई एफ बी हुई मान लीजिए। अब वो कह रहा है ए और बी के बीच में, ए बी के बीच में एफ ए का मतलब ये ऊंचाई ए यहाँ से यहाँ तक की, एक मिनट में कलर चेंज कर देता हूँ, ये वाली ऊंचाई एफ बी यहाँ से यहाँ तक की, और जो यहाँ से यहाँ तक की ऊंचाई है ये, ये वाली कितनी हुई एफ ए, ये तो हुई। इनके बीच में कोई वैल्यू पकड़ो, कुछ भी वैल्यू जो एफ ए और एफ बी के बीच में हो, यहाँ पकड़ो, तो यहाँ से आगे बढ़ाओ, यहाँ से जो भी वैल्यू होगी इससे आगे बढ़ाओ, तो कहीं ना कहीं एक हंड्रेड परसेंट ये लाइन इसे नहीं काटेगी कर्व को, और काटेगी तो ये वाला जो पॉइंट होगा वो ए और बी के बीच में तो आएगा। इन्हें समझ में नहीं आई बात, मतलब उसने कहा है एफ ए एफ बी के बीच में जो भी वैल्यू है वो हंड्रेड परसेंट फंक्शन की किसी ना किसी पॉइंट पर वैल्यू आएँगी। आगे बात समझ में, बस इस बात को ध्यान रखना। अब मैं तुम्हें आगे एक लास्ट थ्योरम है इसके अंदर वो बता देता हूँ, बोरेल थ्योरम, लिखिए जल्दी से। देखो बच्चों इस थ्योरम में कोई इतनी बड़ी बात नहीं कही है, लेकिन फिर भी पढ़ लीजिए। बोरेल थ्योरम क्या कहती है, अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होती है किसी क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर, तो उस इंटरवल को तुम छोटे छोटे फाइनाइट सब इंटरवल में तोड़ सकते हो, और हर सब इंटरवल की विशेषता क्या होगी, उस इंटरवल के अंदर कोई भी सब इंटरवल के अंदर दो पॉइंट पकड़ना, तो दो पॉइंटों पर फंक्शन की वैल्यू निकालना, तो उसका जो डिफरेंस आएगा वो बहुत छोटा आएगा। एप्सिलॉन एक स्मॉल नंबर होता है, उससे भी छोटा। तो जब हम दो नंबरों के बीच का डिफरेंस छोटा दिखाना चाहते हैं तो उसे less than epsilon, less than delta ऐसो करते हैं। मान लीजिए हमें दिखाना है कि भाई x कोई नंबर बहुत छोटा है, या तो हम लिखेंगे x इज वेरी स्मॉल, या हम ऐसे लिख देते हैं x लेस देन एप्सिलॉन या x लेस देन डेल्टा, ऐसा कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर वही कह रहा है, एक मिनट में मैं समझा देता हूं तुम्हें, ये मैंने हटा दिया सब।
ये बड़ी प्रॉब्लम है इसमें। देखिए ये हमारा इंटरवल है ए टू बी और कोई भी फंक्शन हमारी इस टाइप की है, कंटिन्यूअस है, साफ दिखाई दे रही है, कहीं भी कर्व टूटा हुआ नहीं है ए बी के बीच में, चेक कर लीजिए कहीं टूट रहा है, बी वहां लिखा गया, चलो यहाँ आ गया। अब वो कह रहा है कि इस इंटरवल को तुम छोटे छोटे सब इंटरवल में ब्रेक कर सकते हो, कर दीजिए। और हर सब इंटरवल की विशेषता क्या होगी, किसी भी सब इंटरवल में दो पॉइंट पकड़ना, एक एक्स वन पकड़ लिया और एक पकड़ लिया एक्स टू, इन पर फंक्शन की वैल्यू निकालो। फंक्शन की वैल्यू का मतलब ये ऊंचाई एफ एक्स वन और ये ऊंचाई एफ एक्स टू, तो इनका जो डिफरेंस होगा वो बहुत कम होगा। तो ये वाली ऊंचाई तो होगी यहां से यहां तक की एफ एक्स वन और एफ एक्स टू होगी ये वाली ऊंचाई ये, तो इन दोनों का डिफरेंस देखो कितना आया, यही तो आया, यही तो है एप्सिलॉन। समझ में नहीं आई? फंक्शन के का डिफरेंस का मतलब है वाई की वैल्यू का अंतर, समझ रहे हो तुम? तो ये डिफरेंस कम आएगा, कहीं भी ले लीजिए। ऐसा मत करना कि एक पॉइंट तो इस इंटरवल का ले लिया और दूसरा तुमने इसका ले लिया, नहीं ऐसा नहीं लेना, एक ही सब इंटरवल के लेने। लिखा था उसने where x one x two are any two points in the same sub interval के लेने। तो वो कह रहा है कि हम किसी भी फंक्शन को, यदि कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होती है किसी क्लोज इंटरवल के अंदर, तो उस इंटरवल को हम छोटे छोटे फाइनाइट गिनती के पचास साठ सौ ऐसे सब इंटरवल में तोड़ सकते हैं, जिसके अंदर सभी सब इंटरवल के अंदर दो पॉइंट पकड़ोगे तो उन पर फंक्शन का जो डिफरेंस आएगा वो कम आएगा। कोई कहता है मैं तो ऐसा करूंगा, फिर तो मैं यहां पर ए है, यहां पर बी है और ये कोई फंक्शन है, मैं तो केवल दो में तोड़ता हूं, तो वो कहता है दो में नहीं, तुम इतने में तोड़ सकते हो जिससे कि डिफरेंस कम बैठ जाए। भाई जैसे दो, दो में तोड़ दिया तुमने, एक इसमें तोड़ दिया इसमें, तो यहां पर एक पॉइंट पकड़ा मैंने एक्स वन, यहां पकड़ा एक्स वन एक्स टू, तो इनका तो डिफरेंस ज्यादा हो जाएगा थोड़ा सा। ये डिफरेंस ज्यादा का मतलब होता है, देखो एफ वन जो होता है वो हमेशा जीरो और वन के बीच में होता है। तो यदि तुम value one by two, one by three ले रहे हो तो वो छोटी कहलाएगी, और वन से बड़ी ले ली तुमने या वन भी ले ली तो फिर वो बड़ी हो जाएगी, वन से कम बतानी होती है, ठीक है। अब एक ने किसी बच्चे ने यहाँ पॉइंट पकड़ लिया और एक बच-, दूसरा पॉइंट यहाँ पकड़ लिया, केवल दो में तोड़ा इसे, दो सब इंटरवल में तोड़ा, एक इसमें और एक इसमें, और इसमें एक वैल्यू यहाँ पर निकाली एक्स वन की, एक्स वन पर फंक्शन की वैल्यू, और एक ये निकाली, तो डिफरेंस कुछ ज्यादा नहीं हो गई है, सही है। लेकिन वो कह रहा नहीं, दो में नहीं कह रहे हम, हम कह रहे हैं कि उसको ऐसा तोड़ा जा सकता है जिससे कि हर सब इंटरवल के अंदर फंक्शन का डिफरेंस कम हो जाएगा। तो ज्यादा में तोड़ो ना, दो में क्यों तोड़ते हो, सही है। पचास में तोड़ दो, अगर तुम्हें दिखाई देगा पचास में भी ऐसा कोई सब इंटरवल बैठ रहा है जिसमें फंक्शन का डिफरेंस ज्यादा हो रहा है, तो और कम, और कम कर दो डिफरेंस की, मतलब उनकी जो चौड़ाई है वो कम कर दो, या ये कह दीजिए उनके अंदर इन सब इंटरवल की संख्या बढ़ा दो, तो हंड्रेड परसेंट वो टूट जाएगी।
आगे बात समझ में? बस इतना सा ही है ये बोरल थ्योरम और कुछ नहीं है इसके अंदर। हल्का चित्र बनाना चाहो बना लीजिए, वरना कोई ऐसा कोई एग्जाम्पल तो इसके मैं क्या दूं, इस पर प्रूफ था इसका, लेकिन प्रूफ हमें करना नहीं है फिलहाल। ये चित्र बना लीजिए, समझ में जाओगे तुम, इसे बना लो या ऐसा बना लो। अब हम यूनिफॉर्म continuity पर आते हैं। देखो बच्चों ये है हमारा यूनिफॉर्म continuity, मैं बता देता हूं जैसे कि लिखने में तो ऐसे ही लगे है अजीब सा। ए फंक्शन एफ एक्स कोई फंक्शन है जो किसी इंटरवल पर डिफाइन की गई है, मतलब उस इंटरवल पर सभी पॉइंट पर उसकी वैल्यू फाइनाइट आती है, मतलब ऐसा नहीं कि इन्फिनिटी जाए। तो फंक्शन जो है डिफाइन की गई है किसी इंटरवल के अंदर, और वो फंक्शन को कहते हैं यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस अगर ये नीचे जो कंडीशन लिखी है ये सेटिस्फाई हो जाए। यहाँ लिखा मैंने if for any epsilon greater than zero there exist a positive number delta such that. अब ये कंडीशन को ध्यान समझना, ये क्या कहना चाह रहा, यहाँ से देखो, यहाँ से दो पॉइंट ऐसे पकड़ने हैं, एक मिनट पीछे लिख दो for all x one x two belong to I, ये और लिख दो। ये पॉइंट किसके लेने हैं, उस इंटरवल के लेने हैं जिस पर तुम्हें यूनिफॉर्म continuity चेक करनी है, ठीक। अब यहाँ ध्यान दो, वो कह रहा है कि इंटरवल के कोई भी दो पॉइंट पकड़ो, कोई भी दो पॉइंट, लेकिन वो पॉइंट ऐसे पकड़ना, इसका मतलब क्या है, इसका इसका मतलब है कि उन पॉइंटों के बीच का जो डिफरेंस है वो कम होना चाहिए। कहने का मतलब दोनों पॉइंट पास पास में पकड़ने हैं, तो फिर उन पर फंक्शन की वैल्यू निकालिए तो उसका डिफरेंस भी कम आना चाहिए। अगर तुम पॉइंट पास पास में पकड़ रहे हो तो फंक्शन का डिफरेंस भी कम रहना चाहिए, मतलब फंक्शन भी उन पॉइंटों पर पास पास रहना चाहिए। तो यदि ऐसी किसी फंक्शन के अंदर ये विशेषता है तो ऐसी फंक्शन को यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस कहलाते हैं। एक बात और ध्यान रखना, continuity हमेशा एक पॉइंट पर चेक की जाती है और यूनिफॉर्म continuity किसी इंटरवल में चेक की जाती है, ठीक है। जैसे इसी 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 पूरी डेफिनेशन को तुम्हें continuity में चेंज करना, बस x2 की जगह यहाँ पर x2 की जगह यहाँ पर a कर दो, x1 की जगह x कर दो, तो यही कंडीशन continuity बन जाएगी a पॉइंट पर। यहाँ पर ये आ जाएगा और व्हेनेवर और यहाँ x minus a less than delta, ठीक है। तो यहाँ पर एक थ्योरम भी है कि जितनी फंक्शन यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस होती हैं वे हंड्रेड परसेंट कंटिन्यूअस होती हैं, लेकिन इसका उल्टा सही नहीं है कि अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होती है तो जरूरी नहीं है कि वो यूनिफॉर्म भी हो। तो ये कुछ बातें मैं लिखवाऊंगा अभी, फिलहाल तो इतनी डेफिनेशन तुमने नोट कर ली होगी। तो मैं एक क्वेश्चन करके दिखाता हूँ, डेफिनेशन है, लेकिन तुम्हें ऑब्जेक्टिव में ऐसा नहीं करना जैसा मैं अब करवा रहा हूं फिलहाल। करें एक एग्जाम्पल है हमारे सामने, एफ एक्स इक्वल टू है एक्स क्यूब और इंटरवल दिया है तो मैं मैं बुक में ले लेता हूं एक मिनट के लिए। इंटरवल दिया है माइनस टू से लेकर टू तक। पूछा है क्या बताइए क्या ये फंक्शन यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस है इस इंटरवल के अंदर। तो देखिए क्या करना है तुम्हें, सबसे पहले दो पॉइंट पकड़ने हैं, ध्यान सुनना, x1 और x2 दो पॉइंट पकड़ने हैं इस इंटरवल के अंदर। तो बता सकते हो वैसे मुझे सोचकर, अगर तुमने x1 x2 दो पॉइंट इसके पकड़े हैं तो x1 की वैल्यू ज्यादा से ज्यादा कितनी होगी, दो होगी, x2 की वैल्यू ज्यादा से ज्यादा दो होगी, दो से ऊपर तो जाने की नहीं।
वही तुम्हारा ये माइनस टू लिया और ये टू लिया, तुमने इसके दो पॉइंट पकड़े होंगे कहीं पे भी, तो hundred percent x one x two रहेंगे तो माइनस टू और टू के बीच में ही, तो टू से तो ऊपर नहीं गई होगी एक्स वन की वैल्यू, ना एक्स टू की वैल्यू टू से गई होगी ऊपर। समझ में आ गई बात तुम्हें? अब मैं इस कंडीशन को लेकर चलूँगा, इसको ये बनाऊँगा, अब ये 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 बनाऊँगा, देखो कैसे बनते हैं। Then पहले सबसे पहले f x one minus f x two की वैल्यू निकालो। ये एक्स बताओ एफ एक्स वन की वैल्यू कितनी बैठ जाएगी, एक्स वन की क्यूब माइनस यहाँ आ जाएगा एक्स टू की क्यूब। इस साइड में, इस साइड में केवल x one minus x two बनाना है, बाकी सब हटाने हैं। तो कैसे कैसे हटाते हैं वो तो मैं बता रहा हूं। पहले यहाँ पे a cube minus b cube का फॉर्मूला खोल दो। जब a cube minus b cube का फॉर्मूला होगा तो x minus x one minus x two आएगा। दूसरे में क्या जाएगा, एक्स वन का स्क्वायर प्लस एक्स टू का स्क्वायर प्लस के एक्स वन एक्स टू, और यहाँ मोड चल रहा। अब देखिए ये बचाना, ये बचाना और इसे सबको गायब करना, तो कैसे कैसे गायब करते हैं। पहले प्लस वाला मोड का रूल लगा दो, ट्राइंगल इनइक्वालिटी, इसका मोड अलग इसका मोड अलग, ध्यान है। पहले इंटू वाला रूल लगाओ, इंटू वाला ए ये अलग कर दो और इंटू में ये अलग कर दो, ए ये लगा दिया हमने इंटू वाला रूल। अब लगाएँगे हम प्लस वाला रूल। जब प्लस वाला रूल लगाता है तो प्लस में ये चीज बड़ी हो जाती है, तो यहाँ पे ऐसा हो जाएगा x one minus x two, और यहाँ आ जाएगा मोड एक्स वन का square plus mod x two का स्क्वायर और plus mod x one into x two. यहाँ पर तुम्हें पता होगा किसी नंबर का स्क्वायर का मोड करो या पहले मोड ले लो फिर उसके बाद में स्क्वायर कर लो, वो एक ही बात होती है। तो मैं इसको मोड को अंदर से यहां से हटा रहा हूं और इस तरह से लगाऊंगा, यहाँ x one minus x two, यहां पर लिख रहा हूं सिंपल मैं एक्स वन का स्क्वायर और यहां लिख रहा हूं एक्स टू के मोड का स्क्वायर, यहाँ इंटू का रूल लगा रहा हूं, एक्स वन का मोड और एक्स टू का मोड, इस तरह से। हमें पता है भाई एक्स वन एक्स टू की दोनों वैल्यू इस इंटरवल के अंदर है, तो साफ जाहिर है कि एक्स वन का मोड दो से ऊपर नहीं गया होगा और ना ही एक्स टू का मोड दो से ऊपर गया होगा। तो मैं इनकी जगह इनकी जगह दो, इसकी जगह दो भर रहा हूं, तो इसमें नहीं कुछ कर रहा मैं, ये तो मुझे बचाना है, कंडीशन बचानी है। तो मैंने यहाँ पे दो लिख दिया, दो का स्क्वायर आ गया, दो का स्क्वायर आ गया, टू इंटू टू आ गया। और ये चीज नीचे वाली अब ऊपर वाली से बड़ी हो गई क्योंकि टू तुमने इससे ज्यादा भरा है। टू की वैल्यू क्या है, एक्स वन के मोड से बड़ी है ना, तो ज्यादा रखा तो नीचे वाला बड़ा हो गया। अब सोल्व करो कितना आ गया, फोर यहाँ, फोर यहाँ, फोर यहाँ, कितना आ गया ट्वेल्व। तो यहाँ आ गया कुल मिलाकर लेस देन ट्वेल्व और x one minus x two, ये बन गया। ए इसको मैं थोड़ा ऊपर ले जाता हूं, तो इसका मतलब हम इतना लिया है f x one minus f x two. अब हमें पता है ये साइड इससे छोटी है, ध्यान सुनना मेरी बात को, तो मैं क्या कहूंगा अब देखिए हमें ये देखना है कि भाई ये छोटा कब हुआ होगा, दो फंक्शन का डिफरेंस छोटा कब हुआ होगा। तो मैंने कहा मान लो भाई ये छोटा हो गया एप्सिलॉन से, तो ये तभी छोटा हो सकता है जब साथ में ये कंडीशन हो 12 into x one minus x two less than epsilon के। अगर तुम ये वैल्यू छोटी मान चलोगे तो 100% ये इससे भी छोटा हो जाएगा। कहीं पे लिखा हुआ एक्स लेस देन वाई, और मैंने कहा y की वैल्यू 5 से कम है तो 100% x की वैल्यू 5 से कम हो जाएगी।
तो यदि ये वैल्यू ये वैल्यू छोटी है तो ये वैल्यू भी छोटी आएगी। यही तो सिद्ध करना था, और करना क्या था। अब मैं थोड़ा चेंज कर सकता हूं यहाँ पर, जैसे x one minus x two है, लेस देन क्या लिख दो, एप्सिलॉन अपॉन ट्वेल्व, और इसको मान लो थोड़ी देर के लिए डेल्टा मेरा। तो देखो कंडीशन बिल्कुल सेम बना कर दिखा दी हमने पूरी। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ऐसा होगा तो ऐसा होगा, अगर दो पॉइंट तुमने ऐसे पकड़े जिनका डिफरेंस क्या है, कम है, तो उन पर फंक्शन का डिफरेंस भी कम ही आएगा। इसका मतलब ये फंक्शन यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस है। तो f x is uniform continuous, continuous. तो ये तो मैंने क्वेश्चन कर दिया बहुत लॉन्ग। इंटरवल क्या है, माइनस टू से लेकर टू। अब मैं कहूंगा तुम कुछ तुक्के बता रहा हूं, देखिए वे तुक्के हैं, केवल ध्यान रखना, जरूरी नहीं कि वे तुक्के सेट ही बैठ जाएं। अब वो तुक्के बताऊंगा, पहले तुम्हें जल्दी से नोट कर लो, फिर मैं तुक्के बताने जा रहा हूं। नोट करोगे या ऐसे चलोगे? नहीं, तुक्के बता दूं। चलो जी एक काम सुनो, फिर कुछ बातें ध्यान रखना जो मैं बता रहा हूं तुम्हें, इनसे क्वेश्चन हो जाते हैं। पहला नोट लिखो, लिखे if f x is continuous, है वैसे लिख दो कहीं पे भी जो है, एक वैसे याद रखने बस थोड़े से तुम्हें। If f x is continuous, अगर एफ एक्स कंटिन्यूअस है इन बाउंडेड इंटरवल, बस ये ध्यान रखना बाउंडेड इंटरवल होना चाहिए, बाउंडेड इंटरवल। अब वो इंटरवल ओपन हो सकता है या क्लोज हो सकता है, मान लीजिए ऐसा आ गया, या ऐसा भी हो सकता है, ओपन भी हो सकता है, या एक तरफ से क्लोज हो और एक तरफ से ओपन हो, मतलब बाउंडेड इंटरवल हो। बाउंडेड का मतलब तुम समझ गए ना, देखे वन टू टू ये बाउंडेड है, इसकी वैल्यू हमेशा वन और टू के बीच में रहेंगी। ये वन टू ये भी बाउंडेड है, इसका सुप्रीम कोई पूछेगा टू है और इन्फिमम कितना है, वन है, सही है। तो ये हमारे बाउंडेड इंटरवल की बात कर रहे हैं ऐसे की। तब यहां लिखना एंड, एक तो ये कंडीशन बता दी मैंने कि फंक्शन कंटिन्यूअस होना चाहिए किसी बाउंडेड इंटरवल में, और लिमिट निकालनी है तुम्हें, एक तो निकालनी है x टेंड्स टू ए पर इस फंक्शन की, और एक लिमिट निकालनी है x टेंड्स टू बी पर इसी फंक्शन की। इक्वल नहीं, ये दोनों लिमिट फाइनाइट आनी चाहिए, आर फाइनाइट। अगर ऐसा हो रहा है तो हंड्रेड परसेंट वो फंक्शन यूनिफॉर्म है। Then f x is uniform continuous. ये।
ये मैंने तुम्हें एक रफ तुक्का बताया है, इससे क्वेश्चन जल्दी हो जाते हैं, कुछ क्वेश्चन जो है सभी नहीं हो सकते जो इस कंडीशन को फॉलो करते हैं। जैसे अभी हमने क्वेश्चन करा एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब का, इंटरवल क्या लिया बताइए, अभी लिया था माइनस टू से लेकर टू तक, बताइए इसकी सारी शर्तें सेटिस्फाई हो रही नहीं हो रही। फंक्शन कंटिन्यूअस है क्योंकि पॉलिनोमियल है, ठीक है, ये इंटरवल, ये इंटरवल बाउंडेड है, ठीक है, ठीक है। अब वो कह रहा ए पर लिमिट निकाल के दिखाओ, तो यहाँ पर ए का मतलब क्या है, माइनस टू पर इस फंक्शन की लिमिट निकालो, तो यहाँ पर हम माइनस टू रखेंगे। ऐसा करना नहीं है, मैं तो तुम्हें बता रहा हूँ लिखने के लिए, एकदम माइनस टू रख के देख लो और क्या करना, तो कितना जाएगा यहाँ पर, माइनस के एट आ जाएगा, फाइनाइट वैल्यू आ गई। अब तुम्हें निकालनी है टू पर, बस टू पर फंक्शन की वैल्यू निकाल लीजिए, वो एट हो जाएगी। मैं ये नहीं कह रहा कि इक्वल होनी चाहिए, ना ना ना, फाइनाइट आनी चाहिए बस, हम ये नहीं कह रहे यहाँ पर ये फाइनाइट आनी चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है और फंक्शन कंटिन्यूअस भी है, ठीक है, तो इसका मतलब ये हंड्रेड परसेंट यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस है। जल्दी कर लीजिए, बस देखते चल जाए पता इनका जो है। एक एग्जांपल और देख लीजिए, एफ एक्स इक्वल टू दे दिया एक्स स्क्वायर प्लस के थ्री एक्स प्लस के फाइव, इंटरवल दे दिया तुम्हें, जल्दी से बता दो वन टू टू, बताइए यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस हो गया नहीं होगी, चेक करो, वन पर चेक कर लो, फंक्शन की वैल्यू इनफाइनाइट तो आनी कि नहीं, फाइनाइट ही आएगी, टू पर चेक कर लो फाइनाइट आएगी, और ये पॉलिनोमियल है कंटिन्यूअस भी है तो यूनिफॉर्म है, बस यूनिफॉर्म लिख दिया हमने शॉर्ट में ही। एक आधा क्वेश्चन और जो आया हुआ वो तो वो लेता हूं तुमसे, नहीं दिखाई दे रहा फिलहाल। अब देखिए एक मैं दूसरा एक नोट लिखवा रहा हूं, इससे भी क्वेश्चनों में बड़ी हेल्प मिलती है। If f x is continuous, continuous in interval डाल दो ए टू इन्फिनिटी, मतलब इनफाइनाइट इंटरवल हो, बाउंडेड ना हो, ए टू इन्फिनिटी वाला, एंड लिमिट निकालना फिर ए पर।
वो भी फाइनाइट आए, और लिमिट निकालना इंफिनिटी पर वो भी फाइनाइट आए। फंक्शन कंटिन्यूअस भी होना चाहिए और ए पर और इंफिनिटी पर दोनों पर लिमिट फाइनाइट ही बैठनी चाहिए। एक मिनट, फंक्शन की लिमिट, फंक्शन तो लिखा ही नहीं, एफ एक्स की लिमिट वो फाइनाइट आनी चाहिए। Then f x is uniform continuous, uniform continuous on interval a to infinity. Example, एक क्वेश्चन है, जैसे मैंने अपने पास से लिया, ऊपर वाले क्वेश्चन को चेंज कर दिया, ये वाले को इंटरवल दे दिया तुम्हें वन टू इन्फिनिटी, चेक कर कर दिखाओ। देखो ऊपर वाले में देखो अभी क्वेश्चन दिया था मैंने, ये यूनिफॉर्म है, इसमें चेक करना, इसमें क्या गड़बड़ हो रही, फंक्शन पॉलिनोमियल है, कंटिन्यूअस होगी, ए वन पर लिमिट निकालना है, अगर वन पर लिमिट निकालना है तो कितनी आएगी, वन फाइव आ जाएगी जो कि फाइनाइट है, और लेकिन जैसे ही हम इंफिनिटी पर लिमिट निकालेंगे, हाँ, तो वो इनफाइनाइट आ जाएगी, ये फाइनाइट नहीं आई, तो ये फाइनाइट नहीं आई, नॉट इक्वल टू फाइनाइट, तो यूनिफॉर्म नहीं है। एक और देखिए, बड़ी इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। फंक्शन दी गई है f x equal to one upon x, interval दिया गया है x belongs to zero to one. ये बताइए कंटिन्यूअस यूनिफॉर्म है या नहीं है? ये यूनिफॉर्म नहीं है। अच्छा, जीरो पर कंटिन्यूअस है या नहीं है? जबकि जीरो इसमें है भी नहीं, मैं तो वैसे बोल रहा हूँ जीरो पर कंटिन्यूअस नहीं है क्योंकि फंक्शन ही डिफाइन नहीं होने की, जबकि continuity के लिए फंक्शन तो कम से कम पता ही होनी चाहिए, ठीक है। तो ये यहाँ पे यूनिफॉर्म नहीं है। बताइए कौन से वाली कौन लगाई तुमने, पहला वाला नोट लगाया, दूसरा वाला नोट लगाया है, इंटरवल कैसा है, बाउंडेड इंटरवल है, तो पहला वाला नोट लगा लिया। बात एक ही दोनों में, लिमिट तो दोनों पे निकालनी पड़ा है, बस बात वो एक ही है। चलो देखो यहाँ पर लिमिट एक्स टेंड्स टू, पहले ये तो बताओ फंक्शन कंटिन्यूअस तो है, अरे कंटिन्यूअस जरूरी है क्योंकि जीरो पर गड़बड़ करती है, जीरो तो इसमें है ही नहीं, तो फंक्शन कंटिन्यूअस है ये, ठीक है। और लिमिट निकाल दो जीरो पर, बोलो फंक्शन की लिमिट कितनी आएगी, वन अपॉन ज़ीरो क्या बैठ जाएगी? इनफाइनाइट। ये गड़बड़ हो गई, नॉट इक्वल टू फाइनाइट, जबकि वन पर लिमिट फाइनाइट आएगी, लेकिन दोनों पे ही लिमिट फाइनाइट होनी चाहिए थी, भले ही फंक्शन तुम्हारी कंटिन्यूअस है। तो लिमिट निकाल के देखो किस पर, वन पर, तो limit x tends to one और वन अपॉन एक्स की वैल्यू बैठ गई वन, जो कि फाइनाइट है। तो ये वाली कंडीशन गड़बड़ कर दी, तो f x is not uniform.
सर ये ब्रैकेट क्लोज हो जाता
हाँ कुछ तब नहीं, नहीं तब भी नहीं होती यूनिफॉर्म, कंटिन्यूअस भी नहीं होती फिर तो।
है। कंटिन्यूअसली ज़ीरो पॉइंट नहीं।
हाँ कंटिन्यूअस थी नहीं फिर ये, हाँ हाँ फिर ये कंटिन्यूअस है। सबसे आसान तरीका होता है continuity का, सबसे पहले फंक्शन चेक करो, फंक्शन निकलनी ही चाहिए हंड्रेड परसेंट उस पर, फिर उसके बाद left hand limit right hand limit check करते हैं। वरना कुछ क्वेश्चन तो रटे हुए होते हैं बच्चों को, जैसे कि पॉलिनोमियल है, साइन एक्स है, कोस एक्स है, ये तो हमेशा कंटिन्यूअस फॉर्म में ही है, ई की पावर एक्स है, ये सब कंटिन्यूअस होते हैं। एग्जाम्पल और देख लीजिए, एक एग्जाम्पल बहुत आती है ये, एफ एक्स इक्वल टू दिया हुआ है साइन वन अपॉन एक्स और इंटरवल दिया है उसने एक्स ग्रेटर देन जीरो कह दिया। इसका मतलब ये होता है कि एक्स की जो वैल्यू भरनी है तुम्हें ए यहाँ से जीरो को छोड़ के अनंत तक कुछ भी भरनी है। ये रही, बताओ क्या गड़बड़ हो गई? नहीं फंक्शन तो कंटिन्यूस हो गया ना, जीरो तो है ही नहीं इसमें हमने। और बताओ जीरो पर लिमिट निकाल लो, जीरो पर लिमिट कितनी आएगी? नहीं फाइनाइट तो आएगी, लेकिन तुम बता नहीं सकते कितनी आएगी। समझ में आ गई तुम्हें? इन्फिनिटी पर, इन्फिनिटी तो पता है जीरो आएगी, साइन जीरो, हाँ साइन जीरो जीरो हो जाएगा, वो तो आ जाएगी, लेकिन तुम जीरो पर नहीं बता पाओगे। सही है, वो एक फाइनाइट वैल्यू आनी चाहिए बस, एक ही वैल्यू। तो इसका मतलब ये यूनिफॉर्म नहीं है, इज नॉट यूनिफॉर्म लिख देना। हाँ नहीं आए कितनी, एक यूनिक होनी चाहिए मतलब। एक क्वेश्चन और आता है बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख देना नॉट यूनिफॉर्म है।
ये कह रहा है।
हाँ एक यूनिक वैल्यू, एक निश्चित वैल्यू कि ये आएगी। अगर यहाँ पे ऑक्सीलेट कर रहा है जरा जीरो पर जो है, तो उसको नहीं कह सकते हम, साइन के पीछे इन्फिनिटी बना, तो इन्फिनिटी का मतलब एंगल कितना ही बड़ा हो जाए, लेकिन ये तो पता है कि ये वन और माइनस वन के बीच जाएगा, लेकिन कितना आएगा ये नहीं कंफर्म, वो लिमिट निकलनी चाहिए मतलब जो है। तो ऐसी स्थिति में कहते हैं लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही। आगे बात समझ में? ठीक, अब बात करते हैं यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल और है, बहुत अच्छी एग्जाम्पल है। एफ एक्स इक्वल टू है एक्स स्क्वायर और sine one upon x square, और ये कहा गया जब एक्स जीरो नहीं है और एक्स इक्वल टू जीरो। इस पर तीन क्वेश्चन पूछे गए।
पहला तो ये चेक करो कि बाउंडेड है, इस फंक्शन की वैल्यू हमेशा दो नंबरों के बीच में आएगी, कौन बचाता आएगा? एक देखो जीरो पर तो कहा उसने जीरो है, और जब जीरो नहीं है तो इससे निकलनी है, ठीक है। इसकी वैल्यू चेक कर लो, इसकी वैल्यू कितनी हो सकती है मैक्सिमम। साइन की वैल्यू कभी भी वन से ऊपर नहीं जाती, तो ये तो वैल्यू वन से ऊपर नहीं जाने की, और इसकी वैल्यू तो एक्स की वैल्यू तो कुछ भी हो सकती है, पचास हो साठ हो कुछ भी हो सकती है। तो क्या क्या हो गया, बाउंडेड है या नहीं है? ये बाउंडेड नहीं है। अरे एक्स की वैल्यू कितने पचास ले तो, तो, तो बढ़ जाएगी, हजार ले तो बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, तुम बाउंडेड कैसे कह दोगे? लिख दोगे इज नॉट बाउंडेड। पूछा गया था कि बाउंडेड है या नहीं है। हाँ अगर इंटरवल लगा दें इसमें, मान लीजिए मैंने इंटरवल डाल दिया यहाँ पर, ये डाल दिया कि एक्स की वैल्यू बस माइनस वन से लेकर प्लस वन तक लेना, अब बता दो अब बाउंडेड हो जाएगी, क्योंकि एक्स स्क्वायर की वैल्यू भी कभी भी वन से ऊपर नहीं जाएगी और साइन की वैल्यू कभी ऊपर वन से जाती नहीं है, तो ये वैल्यू हंड्रेड परसेंट वन से कम ही रहनी है, समझ रहे हो तो? और ये दूसरी वाली वैल्यू कितनी है, जीरो, तो जीरो भी वन से कम रहेगी, तो इस फंक्शन का कोई पूछने लगा सुप्रीमम बता दीजिए, तो वन से वन है, समझ रहे हो तुम? और इन्फीमम जो जाएगा वो भी जीरो से ऊपर रहेगा, माइनस वन नहीं जाने का। क्यों नहीं जाने का? लेकिन यहाँ, यहाँ हो सका है गड़बड़, यहाँ हो सका है नहीं, नहीं सही कहाँ जाएगा? जब एक्स की वैल्यू तुम माइनस वन भरोगे तो पॉजिटिव तो बैठेगा, तो साइन की वैल्यू पॉजिटिव जाएगी, और यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर है तो यहाँ ही पॉजिटिव जाएगी, तो इसकी इन्फीमम वैल्यू जीरो जाएगी, तो जीरो और वन के बीच में जाएगा ये। अगर इंटरवल लगाया तुमने तो समझ में तुम, तो ये फंक्शन बाउंडेड जाएगी। जल्दी चेक करो, कर लिया तुमने? एक बार इस पर, इस इंटरवल पर चेक कर दियो, फंक्शन बाउंड यूनिफॉर्म है या नहीं है, इस इंटरवल पर यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस तो है, हाँ। अब बताओ माइनस वन पर चेक करके दिखाओ लिमिट किससे निकलेगी, ऊपर वाले से नीचे वाले से? माइनस वन पर ऊपर वाले से निकालियो, पक्का साइन वन आएगा ना, हाँ तो साइन वन तो होगा तो फिक्स ही, भले हमें साइन वन की वैल्यू ना पता हो, लेकिन तुमने पढ़ा होगा ट्वेल्थ में एक टेबल दी जा रही थी बहुत बड़ी, उससे वैल्यू निकल जाएगी, क्या दिक्कत है? और वन पर चेक करियो, वन पर भी आ जाएगी, तो दोनों फाइनाइट वैल्यू आ गई और फंक्शन कंटिन्यूअस भी है, तो इसका मतलब यूनिफॉर्म है। अरे मैं तो रफली बता रहा हूँ ना, वरना करने का प्रोसीजर तो पूरे पॉइंट में चेक करना पड़ता है। फिर लिमिट निकाल के देखो एक बार माइनस वन की, तो माइनस वन पर फंक्शन ली जाएगी ऊपर वाली, क्योंकि दूसरे वाली फंक्शन तो तब लेनी है जब एक्स की वैल्यू जीरो हो। तो यहाँ पर हम माइनस वन रख देंगे तो माइनस वन का स्क्वायर साइन के पीछे आ जाएगा माइनस वन का स्क्वायर, कुल मिलाकर वन साइन वन बैठेगा, जो कि फाइनाइट और यूनिक है।
चलो बच्चों ये साइन बना गया तो लिख देना ये फाइनाइट आ गई, और लिमिट निकाल दो किस पर, x इक्वल टू वन पर, वो भी इतनी जाएगी। तो ये मैंने केवल तुक्के बताए हैं, तो मैं तुक्कों से इन सब क्वेश्चनों को कर सकते हो तुम। दोनों ही वैल्यू फाइनाइट आ गई हैं, इसलिए एफ एक्स जो है वो यूनिफॉर्म है। बस एक लास्ट वो बता रहा हूं मैं, उसे सुन लीजिए। लिखिए, if f x is continuous, अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस है ऑन आर एंड, मतलब इंटरवल ना दिया हो, क्या सारे रियल नंबर पर चेक करो, सब नंबर पर चेक करो, ठीक है। आर की जगह का मतलब है इंटरवल कहां से कहां तक का, माइनस इन्फिनिटी से लेकर प्लस इन्फिनिटी तक, सारे रियल नंबर पर चेक करना। और फंक्शन जो है वो पीरियोडिक हो, एफ एक्स इज कैसी हो, पीरियोडिक, तब हंड्रेड परसेंट वो फंक्शन यूनिफॉर्म होती है, इज यूनिफॉर्म, अगर उसमें दो विशेषता ये हो जाए तो। एग्जाम्पल के रूप में साइन एक्स ले लो, साइन एक्स है पीरियोडिक भी होती है और कंटिन्यूअस भी होती है, हर रियल नंबर पर चेक कर लो जाए, सब पे कंटिन्यूअस आएगी, for all x belongs to R. और ये पीरियोडिक भी है क्योंकि इसका इंटरवल कितना होता है, टू पाई, सही है। तो ये पीरियोडिक भी है तो इसका मतलब ये यूनिफॉर्म है, बट डायरेक्ट लिख दिया मैंने इज यूनिफॉर्म। जितने को ऑब्जेक्टिव आए हुए थे मैंने सारे बता दिए हैं, वे सब इसके अंदर जितने भी थे। बस दो थ्योरम का एक स्टेटमेंट ही लिख लीजिए, स्टेटमेंट है थ्योरम के। अगर कोई फंक्शन यूनिफॉर्म होती है तो हंड्रेड परसेंट कंटिन्यूअस जरूर होगी। लिखिए note, every uniform continuous function, continuous function is continuous, ये स्टेटमेंट, लेकिन इसका उल्टा जरूरी नहीं है कि सही हो, क्योंकि अभी हमने ऊपर एग्जांपल देखे फंक्शन कंटिन्यूअस थी लेकिन लिमिट निकाली तो वो लिमिट फाइनाइट नहीं आ रही थी, ठीक है। तो कंटिन्यूअस फंक्शन जरूरी नहीं होता कि यूनिफॉर्म हो, लेकिन जितनी भी यूनिफॉर्म होंगी वे कंटिन्यूअस जरूर होंगी। दूसरी बात, अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस है If f x is continuous, function continuous है ऑन बाउंडेड इंटरवल पर, बाउंडेड इंटरवल पर, इंटरवल बाउंडेड है इंटरवल पर, तो 100% वो यूनिफॉर्म होगी। Then f x is uniform. जो मैंने ऊपर लिखवाया था ना सबसे पहला ऊपर नोट, तो उसको देख तो एकदम कह सकते हो तुम, फंक्शन कंटिन्यूअस दिखाई दे रही है किसी क्लोज इंटरवल पर, बाउंडेड पर, मैं ये नहीं कह रहा कि यही हो ओपन, यहाँ पर ना क्लोज ही लिखो, क्लोज पर, केवल क्लोज पर, क्लोज पर, यहाँ क्लोज ही हो तो क्लोज इंटरवल ही होना चाहिए, तो फंक्शन यूनिफॉर्म जरूर होगी। जैसे अभी हम क्वेश्चन कह रहे थे पीछे ऊपर की तरफ एक्स क्यूब है और इंटरवल दे दिया उसने कहां से कहां तक का, अभी दिया था माइनस टू से लेकर टू तक का, तो देखो फंक्शन कंटिन्यूअस भी है और क्लोज इंटरवल पर ध्यान रखना, बाउंडेड हो on bounded, continuous on bounded close interval लिख दो, क्लोज बाउंडेड, या बस यहाँ पर क्लोज डाल दो, क्योंकि हम मेन बात जो है वो केवल क्लोज के लिए है, on close interval, on close interval. अगर एफ एक्स कंटिन्यूअस है किसी क्लोज इंटरवल ए बी पर तो 100% वो यूनिफॉर्म होती है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट लिख सकते हो। ठीक है, बस बच्चों इन्हें करके देख लीजिए। ऑब्जेक्टिव जो भी है इसके अंदर जो है वो तो मुझे बता दोगे। अब एक चैप्टर है छोटा सा डिफरेंशिएशन का, उसमें सारे क्वेश्चन बड़े बड़े होते हैं, छोटा क्वेश्चन कोई नहीं आता उसके अंदर। क्या नाम है उसका चैप्टर का? एक चैप्टर और रह गया ना, नहीं नहीं वो, वो था इंटीग्रेबल का, डिफरेंशिएशन का नहीं, क्या नाम था उसका जो है, हाँ पैरामीटर वाला जो है, उसमें इंटीग्रेशन सोल्व करने सिखाए गए हैं और वो डिफरेंशिएट करके ही इंटीग्रल होते हैं, तो वे लंबे प्रोसीजर हैं, तो है तो वो लॉन्ग चैप्टर जो है। अभी उन्होंने क्वेश्चन डाल रखा ऑब्जेक्टिव में, तो उसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चार पांच ज्यादा है नहीं उसके अंदर जो है, तो वो ऑब्जेक्टिव रट गए ना उसके जो है, हाँ कोई ज्यादा नहीं है उसमें ऑब्जेक्टिव जो है, तो ना करके देख लेना। ठीक है बच्चों, बेस्ट ऑफ लक। हाँ।